क्या दोस्तों क्या आपने कभी लेमन टीया राइस कभी खाया है यह मैं आज लेमन टीया राइस बनानी जा रहा हूं लगभक मेरे आधे चाबल पक चुके हैं और इसमें मैंने लेमन टी बना के इसमें मैंने डाला है लेमन टी का जो है जूस है उसका मैंने बना के डाला है द कि इस परकार से लेमन टी राइस मनते हैं थोड़े ब्राउन कलर के हो जाएंगे जिस तरह से चाई का कलर आता है उसी परकार का होता है दोस्तों ये लेमन लेमन टी राइस क्यूं बनाया जाता है सबसे बड़ी बात तो यहाँ है लेमन टी राइस क्यूं बनाया जाता है आपका कोईशन ये होगा तो मैं आपको आपके कोईशन से रुबरू करा दूँ इसलिए बनाया जाता है कि चावल के साथ साथ एक चाई पती का भी आनन्द लिया जा सके पहला और दूसरा आपको ये बताओं कि लेमन टी राइस खाने से सरील में फुर्ती रहती है ठीक है दोस्तो एनर्जी आती है मेरे दोस्तो आपको लग रहा होगा कि मैं कुछ अटपटा बोल रहा हूं पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं जिस परकार से आप चाई पीने के बाद एक सुस्थ जब रहते हैं चाई पीने के बाद आप में फूर्ती आ जाती है इसी परकार ये लेमन टी राइस खाने के बाद भी सरील में फुर्ती आने लग जाती है है ना देखिए ये चावल इस परकार बन रहे हैं बहुत बड़िया ब्राउन कलर आएगा इसमें बहुत सांदार चावल बनेंगे हैं बहुत ही सांदार आप एकीन नहीं करोगे मेरे दोस्तों मेरे यारो और मेरे वीवर सिस्क्राइबर मेरे जो आप फैमली हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं मैं वादा करता हूँ आप से कि इस तरह का जो चावल बनाएंगी और खाएंगे तो बहुत ही आनंद जरूल आपको ना आए पर इसका वैनिफिट जरूल आएगा हाँ एक और बात कहना चाता हूँ जो बच्चे होते हैं छोटे बच्चे उनको कम दे ये चावल वो लोग ज्यादा नखाएं मैं फिर्फर करता हूँ कि ये चावल जिसकी उम्र थोड़ी ज्यादा हो और जो ठके रहते हैं अपने काम में रोजमरा के जीवन में काम में वैस्ट रहते हैं उन लोगों के लिए तो ये तो बहुत ही बढ़िया है वे लोग चावल में ही चाई का टेस्ट भी पा सकते हैं और बिना चाई पी याई चाई का आनंद भी ले सकते हैं सिर्फ चावल खाने से मैं ये जानता हूँ कि ये इस जूटूब पर एक नया किसिम का अदबुत वीडियो है और मैंने इसलिए बनाया है कि आप लोगों को फैदा हो आप लोग जाने है ना जाने पहचाने और एक नया खाना जो है नया रिशीपी जो है उससे रुबरू हो आप अकेला रहते हैं घर से बार रहते हैं ओपिस में काम करते हैं ठके हो आप ड्राइवर हो आप गाड़ी चलाते हो ड्राइवर हो लंबे रूप पर चलते हो है ना ओपिस में कंपूटर चलाते हो है ना तो घर में आके ठक जाते हो तो इस परकार का आप लेमन टी राइस बना की जैसे बड़े-बड़े थम्नेल बनाए बड़े-बड़े चमतकार बनाके थम्नेल पर डाल दिया तो कह दिया कि ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो पर वैसा नहीं सच में जो सच यहां पर मैं मेरे आँखों से जो दिख रहा है वह ही आपको मैं दिखाने की पूरी तरह से कोशिश करता हूँ देखिए मैं इसमें बनाता हूँ क्योंकि मेरे पास बहुत सारे चीज ग्यांस चुला शिलेंडर यह सारा नहीं है तो अभी मैंने थोड़े दिन में मैंने सेट अप किया यह थोड़े दिन पहले बहुती सांदार बनेंगे बहुती सांदार आपको मैं बता नहीं सकता मेरे दोस्तों बहुती सांदार और इसका बना हुआ वीडियो देखने के लिए आप मेरा सौट वीडियो देखिए है सौट उसमें मैं डालूँगा सौट सस्क्राइब जरूल करना मेरे चाइनल को सस्क्राइब जरूल करना जरूल करना और अपने दोस्तों को भी सिस्क्राइब करने के लिए कहना नए नए रिसीपी ले के आऊंगा नए नए एकदम अदबूत है न इस परकार के आप भी एक सैफ हो आप भी एक नया खाना और अच्छा खाना खाना चाहते हो आगे के वीडियो में आप बनते रहिए अभी के लिए इतना ही